बाई और बेनों, गरीब का खर्च पताने, मंतिमवर का खर्च पताने के साथ ही, हमारी सरकार ने ये भी कोशिच किया है, कि मिडल क्लास की जेब में ज़्यादा से जैसा बच्चत हो। आपको याद होगा, नव वर्थ पहले तक दो लाख रुपे सालाना कमाई पर टैक्स लग जाता था, दो लाख की कमाई पर, आज साथ लाख रुपिय तक की कमाई होने पर भी टैक्स कितना है, जीरो, शुन्य, साथ लाख की कमाई पर कोई टैक्स नहीं लगता, इसे शहरों में रहने वाले मद्यमवर्क पढ़िवारों के हर साल हजारों रुपिये बच रहे हमने छोटी बचत पर नानी बचत अधिक ब्याद देने का भी कदम उठाया है इस साल इपी एफो पर सवा आठ प्रतिशत इंट्रेस्ट तैक किया गया है साथियों हमारी सरकार की नीतियों निर्णयों में से कैसे आपके पास से बच रहे हैं इसका एक उदार ने आपका मोबाइल फॉन भी है शायद आपका उत्रब ध्यान नहीं गया होगा आज अमीर हो या गरीब अधिकास लोगों के पास फोन जरूर होता है आज हर भारतिया आउसतन हर महिने करीब करीब 20 जीबी डेटा इस्तेमाल करता है आप जानते हैं 2014 में एक जीबी डेटा की किमत कितनी थी 2014 में एक जीबी डेटा के लिए आपको 300 रिपिये देने पड़ते थे अगर वही पुरानी सरकार आज होती तो आपको मोबाइल का ही बील हर महिने कम से कम 6,000 रुपिये देना पड़ता जबकि आज 20 जीबी डेटा के लिए 300-400 रुपिये का ही बील आता है यानि आज लोगों के हर महिने मोबाइल बील में करीब करीब 5,000 रुपिये हर महिना बच रहे जाथ यो जिन परिवारों में सीनियर सिटिजन हो बुरुद्ध माता पिता हो दादा दादी हो और कोईन कोई बिमारी हो तो परिवार में रेगुलर दवाएं लेनी पड़ती है उन्हें भी हमारी सरकार योजनाओं से बहुत बच्छत करवा रही है पहले इन लोगों को मार्केट में अधिक किमत पर दवा खरीदनी पड़ती थी उन्हें इस जिंता से उबारने के लिए हमने जन अउसरजी केंद्र पर सत्ती दवाई दिने का शुरू किया इन स्टोर की वज़े से गरीब और मद्यमबर के करीब बीस हजार करोड रुपय की बच्छत हुई है गरीब के लिए सम्वेदन सिल सरकार मद्यमबर के लिए सम्वेदन सिल सरकार एक के बाद हो कदम उशाती है ताकि सामान नागरी के जेब पर बोज नव बढ़े